अगर आप सोच रहे हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जैसे जैसे पॉपुलर होंगी वैसे वैसे बैटरी बनाने वाली कंपनीज को फायदा होने वाला है, तो यही कारण है कि आपको इस वीडियो को पूरा देखना है और हो सकता है आपकी सोच बदल जाए। आपको पता है 2020 में ना, आज से 25-30 साल पहले ज्यादातर गाड़ियां पेट्रोल और डीजल में चलती थी। जी हां, पेट्रोल और डीजल से। तो फ्यूचर तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का है, बाकी मॉडर्न फ्यूल्स का है। क्या हम इस फ्यूचर के लिए तैयार हैं? क्या हम आज हमारी इन्वेस्टिंग को इस हिसाब से चेंज कर रहे हैं कि ये जो फ्यूचर में चेंज आने वाला है इसका फायदा हम उठा सकें? तो इसीलिए आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडस्ट्री के बारे में सब कुछ, फिर चाहे वो इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरर्स हों, बैटरी मैन्युफैक्चरर्स हों, infrastructure मैन्युफैक्चरर्स हों, या इस तरह के कार्स में जो software लगते हैं वो मैन्युफैक्चरर्स हों। हम डिस्कस करेंगे ये चारों इंडस्ट्रीज के बारे में, इनमें India में आज कौन से स्टॉक्स लिस्टेड हैं, उन स्टॉक्स की क्या अच्छाई है, क्या बुराई है, इन सेगमेंट्स में आपको क्या देखना है क्या नहीं, और अपनी पसंद का फ्यूचर रेडी EV स्टॉक कैसे सिलेक्ट करना है, जानेंगे ये सब कुछ और बहुत कुछ इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं pranjal kamra। शुरू करते हैं फिनोलॉजी। तो शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, ये 21 दिनों की Stock Market Classes हैं जहां हर दिन आप एक नई इंडस्ट्री या एक नए वैल्यूएशन मेथड को सीखेंगे। तो आप कोई भी वीडियो मिस ना कर दें और सही ऑर्डर में, सही क्रोनोलॉजी में सीखें। इसके लिए आपको 3 स्टेप्स करने हैं। पहला, इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। दूसरा, बेल आइकन दबाना है। और तीसरा, ऑल नोटिफिकेशंस को इनेबल करना है ताकि हर वीडियो का टाइमली अपडेट आपको मिले और आपसे कोई वीडियो मिस ना हो जाए। जब भी हम EVs की बात करते हैं ना, हमारा दिमाग सबसे पहले या तो कार्स या स्कूटर्स की तरफ जाता है, जबकि हम ये भूल जाते हैं कि सबसे पहले इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का एडॉप्शन किन कैटेगरीज में हुआ है। दो कैटेगरीज में हुआ है। बसेस में हुआ है, कई सारी city buses, tourist buses, site visit वाली बसेस, ये ऑलरेडी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे आ गई हैं। इसमें किसको लीडरशिप है? हालांकि इसमें है महिंद्रा भी है, अशोक लीलैंड भी है, टाटा मोटर्स भी, लेकिन अगर मैं EV बसेस की बात करूं और जो शहर शहर में टेंडर्स निकलते हैं उनकी बात करूं तो क्लियरली टाटा मोटर्स को इसमें लीडरशिप है। दूसरा सेगमेंट जो ऑलरेडी काफी पॉपुलर हो गया है, आपको अपने शहरों में दिखता होगा, वो ई ऑटोज या ई रिक्शा। इसमें कौन आगे है? इसमें ना बहुत सारे रीजनल प्लेयर्स भी आगे हैं। हर रीजनल प्लेयर एक दूसरे से कंपीट कर रहा है, लेकिन लिस्टेड प्लेयर्स में बात करूं तो इसमें महिंद्रा अच्छा कंफर्टेबल दिखता है। यानी सबसे पहले जब हम मैन्युफैक्चरर्स की बात करते हैं, हमको हमारे दिमाग से सिर्फ कार्स और स्कूटर्स को हटा के भी सोचना है। बहुत सारे और सेगमेंट्स हैं जिनमें ऑलरेडी क्लियर लीडर स्टैब्लिश होता हुआ दिख रहा है। कार्स और स्कूटर्स में ना अभी कोई क्लियर लीडर दिख नहीं रहा, तो वहां गैम्बल करना ज्यादा रिस्की हो जाएगा। अब अगर हम कार्स की बात करें, सबसे पहला इसमें फर्स्ट मूवर एडवांटेज तो क्लियरली महिंद्रा का था, जब उन्होंने रीवा को खरीदा था और हम शहरों में वो छोटी सी नैनो से भी छोटी कार कई बार दिख जाती थी और बड़ी हैरानी से देखते थे कि ये क्या आ गया। तो महिंद्रा को एडवांटेज था, लेकिन वो एडवांटेज मुझे ऐसा लगता है कि वो अच्छे से यूज नहीं कर पाए। आज अगर मैं पैसेंजर कार्स की बात करूं तो क्लियर एडवांटेज टाटा को दिखता है। इनफैक्ट टाटा नेक्सॉन मेरे हिसाब से तो पहली सक्सेसफुल पैसेंजर कार है इंडियन कार मार्केट में। सच में लोग इसे खरीद रहे हैं और ये एक नीश या स्पेशलिटी प्रोडक्ट ना लग के एक मास मार्केट प्रोडक्ट लगता है। तो मेरे हिसाब से आज की स्थिति में लीडरशिप तो टाटा मोटर्स के पास है, लेकिन इस कारण मैं उस पर बेट नहीं करूंगा। ये अभी बहुत चेंजिंग इंडस्ट्री है, बहुत फास्ट बदल रही है और अभी कोई क्लियर लीडर इसमें ढूंढ पाना बहुत मुश्किल है। तो मैं आज की स्थिति में किसी भी कार मैन्युफैक्चरर पे या व्हीकल मैन्युफैक्चरर पे पर्सनली बेट नहीं करूंगा। लेकिन अगर हम फ्यूचर की बात करें तो मुझे एक और नेगेटिव ट्रेंड दिखता है। ये मेरी सोच है, गलत हो सकती है, मैं अपनी सोच शेयर कर रहा हूं ताकि आपको अपनी सोच बनाने में मदद मिले। तो इसको ये सच है या ऐसा ही होगा ऐसा मत समझिएगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जैसे जैसे मेन स्ट्रीम होंगी, कार ना एक कमोडिटी बन जाएगी। जैसे आज से 30 साल पहले कोई टीवी मैन्युफैक्चरर होता, सोनी, सैमसंग, एलजी, तो टीवी बेच के वो बहुत पैसे कमाते। आज टीवी मैन्युफैक्चरिंग कोई प्रॉफिटेबल बिजनेस नहीं है। हाँ, पैनल मैन्युफैक्चरिंग है, वो भी हाईटेक पैनल्स जिसमें सैमसंग स्ट्रांग है, एलजी स्ट्रांग है, कुछ चाइना के मैन्युफैक्चरर स्ट्रांग है, लेकिन TV as a completely built unit ये कोई प्रॉफिटेबल बिजनेस है किसी के लिए भी नहीं है। टीवीज आर कमोडिटीज, हर कोई बनाता है, कोई पैसा नहीं कमाता है। कार्स में भी मुझे ऐसा लगता है कि कार्स EVs होने के बाद जब EVs मेन स्ट्रीम हो जाएंगी तो कार्स भी ना कमोडिटीज बन जाएंगी। क्यों, इसको जरा डिस्कस करते हैं। आज जब आप कार खरीदते हैं तो प्राइस एक फैक्टर होता है, माइलेज एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। हर मैन्युफैक्चरर का माइलेज कार का डिफर करता है। इनफैक्ट हम कई बार ना इंजन किसका अच्छा है, कौन सी चलाने में स्मूथ है, एक्सेलरेशन किसका अच्छा है, फिर इंडस्ट्री में एक एनवीएच लेवल की बात होती है, नॉइज, वाइब्रेशन, हार्शनेस, किसका गियर ज़्यादा स्मूथ है, किसका क्लच ज़्यादा लाइट है, ब्रेकिंग किसकी अच्छी है, ये बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की जाती हैं आज कार्स को सिलेक्ट करने में। तो जहां फोक्सवैगन हो या फोर्ड हो या टोयोटा हो, ये अपनी इंजन क्वालिटी, जो मैकेनिकल पार्ट्स हैं उनकी रिलायबिलिटी के लिए जाने जाते हैं। मारुति और हुंडई अपनी माइलेज के लिए जाने जाते हैं। तो हर कार मैन्युफैक्चरर की अपनी स्पेशलिटी है जो कार के मैकेनिकल पार्ट्स पे निर्भर करती है। हर मैन्युफैक्चरर की अपनी स्ट्रेंथ है। अब जब हम EVs की बात कर रहे हैं ना, तो क्लच का डिफरेंशिएशन गया, गियर चला गया, इंजन इंजन तो है ही नहीं, तो माइलेज का डिफरेंशिएशन चला गया। तो बहुत सारे डिफरेंशिएशन जो पेट्रोल कार्स, डीजल कार्स में एक मैन्युफैक्चरर से दूसरे मैन्युफैक्चरर में होते थे वो कम हो जाएंगे। नॉइज ना के बराबर, वाइब्रेशन ना के बराबर, हार्शनेस वो भी नहीं। तो ये जो एनवीएच डिफरेंसेस होते थे, माइलेज, नॉइज, एक्सेलरेशन, ये सारे डिफरेंसेस बहुत कम हो जाएंगे। हाँ, EV आने से एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट होगी, रेंज कितनी है, क्योंकि EVs में रेंज मतलब जो पेट्रोल डीजल में माइलेज। अब इसको भी अपन डिस्कस करते हैं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। माइलेज ना car manufacturer to car manufacturer क्यों डिफर करता था? क्योंकि माइलेज एक इंजन कितना निकालता है, ये ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री लेवल की टेक्नोलॉजी थी, तो सारे ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर्स इस पर रिसर्च करते थे। लेकिन एक कार कितनी रेंज जाएगी, कितना पावर वो बैटरी सेल्स में स्टोर हो सकता है, ये भी ना अक्रॉस कार्स सिमिलर रहने वाला है। क्यों? क्योंकि इस पे जो आर एन डी होगी, batteries कितना स्टोर कर सकती है, बैटरी की कॉस्ट क्या है, कितनी बार रिचार्ज हो सकती है, जो बैटरी क्वालिटी की बात है, ये इंडस्ट्री लेवल चीज नहीं है। ये इस पे रिसर्च सिर्फ ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर्स नहीं करने वाले। बैटरी का यूज मोबाइल्स में भी है, लैपटॉप्स में भी है, कैमरा में भी है, इतने सारे गैजेट्स हैं, सब में यूज होता है। तो बैटरी की टेक्नोलॉजी ना पूरी इकोनॉमी लेवल पे एक साथ इंप्रूव होगी। तो अगर टोयोटा के पास बेटर बैटरी टेक्नोलॉजी अवेलेबल है तो ज़्यादातर चांसेस ये हैं कि वही टेक्नोलॉजी फोक्सवैगन, फोर्ड, मारुति सबके पास अवेलेबल हो, अनलेस वो ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर ही बैटरी के डेवलपमेंट पे बहुत ज़्यादा रिसर्च कर रहा है। लेकिन जैसे जैसे ये इंडस्ट्री मैच्योर होगी, मुझे ऐसा लगता है कि ये भी सिमिलर रहेगा। तो कार्स बहुत ज़्यादा कमोडिटी बनने वाली हैं और इसीलिए किसी भी कार मैन्युफैक्चरर को खूब फायदा होने वाला है आगे जाके जब इंडस्ट्री मैच्योर हो जाए। अभी ज़रूर हो सकता है टेस्ला जैसे एग्जाम्पल हो, अभी जो इनोवेट करेगा थोड़े समय के लिए वो सबसे लीडर दिखेगा और वो कमाएगा, लेकिन in the long run televisions की तरह एक दूसरे प्रोडक्ट को डिफ्रेंशिएट करना मुश्किल हो जाएगा, जो पेट्रोल डीजल कार्स में आसान था। अब अपन डिस्कस करते हैं बैटरी मैन्युफैक्चरर्स को। बैटरी भी एक वो सेगमेंट है जिसको लेके बहुत एक्साइटमेंट है, बल्कि आजकल दो बड़ी थीम्स चलती हैं, EV मैन्युफैक्चरर्स और EV बैटरी मैन्युफैक्चरर्स और क्रिप्टोज। तो EV पे तो मैं ये वीडियो बना ही रहा हूं। क्रिप्टोज के बारे में अगर आपको इन डेप्थ जानना है तो आप हमारी नई फ्री Ticker Talks Magazine को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका एक इशू हमने स्पेसिफिकली crypto करेंसीज को एक्सप्लेन करने के लिए डेडिकेट किया है। तो ये मैगजीन गूगल Play Store और एप्पल App Store दोनों जगह अवेलेबल है। दोनों का ही लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये फ्री मैगजीन हर पंद्रह दिन में एक नए इशू के साथ आपके लिए आती है। तो अब हम बात करते हैं बैटरी मैन्युफैक्चरर्स की। और ना इससे पहले कि मैं डायरेक्ट आपको बताऊं कि बैटरी मैन्युफैक्चरर्स में कौन सी कंपनी अच्छी है, कितना ग्रोथ का स्कोप है, जरा ऐसे सोचते हैं। आज से डेढ़ साल पहले हार्डली कोई इंसान सैनिटाइजर यूज करता था, हैंड सैनिटाइजर। आज हर कोई यूज कर रहा है। कौन सी हैंड सैनिटाइजर कंपनी ऐसी है जिसका प्रॉफिट सौ गुना हो गया? हैंड सैनिटाइजर कंजम्पशन तो हजार गुना बढ़ गया होगा, लेकिन कौन सी ऐसी कंपनी है जिसको इससे मुनाफा और रेवेन्यू सौ गुना बढ़ गया?
हार्डली कोई होगी, क्योंकि जहां पहले मुझे याद है डेढ़ साल पहले तक मैंने सिर्फ हिमालय, डेटॉल और लाइफ बॉय का हैंड सैनिटाइजर देखा था, और अब पाँच सौ हज़ार कंपनियां, शायद उससे भी ज़्यादा कंपनीज हैं जो हैंड सैनिटाइजर बनाती हैं। तो हालांकि डिमांड हज़ार गुना बढ़ गई, लेकिन नंबर ऑफ प्लेयर्स भी हज़ार गुना बढ़ गए, कंपटीशन भी बढ़ गया, और उस कारण ऐसा नहीं हुआ कि कोई कंपनी एकदम अर्श से आसमान पे पहुंच गई, कंपटीशन बढ़ गया। इसी तरह EVs पे आता हूं मैं। EVs के बारे में यह कहा जा रहा है कि जब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आएंगी तो बैटरी मैन्युफैक्चरर्स को बहुत ज़्यादा फायदा होगा। फायदा होगा, लेकिन जितना सोचा जा रहा है क्या उतना होगा? मुझे ऐसा नहीं लगता। आज कार में बैटरी जो है वो सबसे मेन कंपोनेंट नहीं है, मेन कंपोनेंट इंजन है। इसीलिए कई कंपनीज खुद की batteries नहीं बनाती, क्योंकि वो एक मेजर कंपोनेंट नहीं है तो उसको आउटसोर्स कर देती हैं। जब EVs मेन स्ट्रीम हो जाएंगी तो उसमें सबसे हाई कॉस्ट, कार की 30-40% कॉस्ट के बराबर का कंपोनेंट होने वाली है बैटरी। क्या तब भी मारुति, टाटा, महिंद्रा जैसी कंपनीज batteries एमरॉन या एक्साइड की लेंगी? मुझे ऐसा नहीं लगता। जैसे ही EVs मेन स्ट्रीम होंगी, ये कार कंपनीज batteries भी खुद की बनाने लगेंगी, और एक्साइड और एमरॉन को हम जो सोच रहे हैं जितना फायदा होने वाला है उतना होगा नहीं। हाँ, स्मॉलर प्लेयर्स हैं, ई रिक्शा मैन्युफैक्चरर्स हो गए, स्मॉल टू व्हीलर मैन्युफैक्चरर्स हो गए, जो खुद का बैटरी प्लांट नहीं डाल सकते, वो ज़रूर इन पे निर्भर करेंगे, तो फायदा तो होगा, लेकिन जितना फायदा हम सोच रहे हैं ना उतना नहीं होगा। तो चलिए आज जो दो मेजर बैटरी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं India में, अमारा राजा batteries और एक्साइड, उनको कंपेयर करते हैं और देखते हैं कि आज की स्थिति में इन दोनों में बेटर कौन सी है। तो चलिए अब कंपेयर करते हैं एक्साइड और अमारा राजा batteries को एक बड़े ही इंटरेस्टिंग फीचर के साथ। तो आपको दोनों को कंपेयर करने के लिए बस किसी भी एक ब्रांड को टाइप करना है। मैं यहाँ एक्साइड के पेज पे पहुंचा। अब ये पेज जैसे ही खुलेगा तो यहाँ पे आपको एक ऐड टू कंपेयर का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से आप स्टॉक को वॉच लिस्ट में डाल सकते हैं और यहाँ से ऐड टू कंपेयर। अब मैंने क्लिक किया। अब जैसे ही मैंने इसे क्लिक किया, यहाँ मैं इसकी कोई कॉम्पिटिटर कंपनी को सिलेक्ट कर सकता हूं। अपने आप ये लिस्ट आ जाएगी, आप चाहें तो टाइप भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ ड्रॉप डाउन से इसके कॉम्पिटिटर को सिलेक्ट किया और ऐड किया। अब साइड बाय साइड इन दोनों कंपनीज का कंपैरिजन मुझे दिख रहा है। मार्केट कैप वाइज एक्साइड थोड़ी सी बड़ी है, पी रेशो वाइज दोनों सिमिलर है, आरओसी और आरओई की बात करूं तो दोनों में ही अमारा राजा batteries एक्साइड से बेटर है। तो सिर्फ अगर मैं इतनी सी चीज देखूं, हालांकि बहुत और रिसर्च की जरूरत है, लेकिन ये जो कंपैरिजन है ये प्राइमरीली आपको सिलेक्ट करने में हेल्प करता है कि आपको कौन सी कंपनी पे ज्यादा टाइम स्पेंड करना है। तो अगर मैं सिर्फ इतनी सी चीज देखूं, इसके अलावा अगर मैं ग्रोथ भी देखूं तो इन कुछ चीजों पे मुझे अमारा राजा batteries बेटर लगती है और इस कारण अब मैं डिटेल में इस कंपनी को रिसर्च कर सकता हूं। तो ये एक बहुत इंटरेस्टिंग तरीका है जिससे आप कोई भी दो या तीन पीयर्स को जो सिमिलर बिजनेसेस हैं उनको कंपेयर कर सकते हैं और एक यूनिक फीचर हमने बिल्ड किया है टिकर पे।
अब बात करते हैं infrastructure की। तो EVs मेन स्ट्रीम हो, इसको लेके जो मेजर हर्डल है वो ये है कि infrastructure, चार्जिंग स्टेशंस की अवेलेबिलिटी और दूसरा टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट, कितनी जल्दी बैटरी चार्ज हो सकती है, कितनी बार चल सकती है और कितनी रेंज दे सकती है। ये दो मेजर कारण हैं। अब हम इन पे आ रहे हैं। इसके बाद वाले सेक्शन में हम टेक्नोलॉजी डिस्कस करेंगे, अभी हम infrastructure या चार्जिंग स्टेशंस डिस्कस करते हैं। जैसे पेट्रोल का infrastructure रेडी है, पेट्रोल डीजल गाड़ियों का हर जगह पेट्रोल पंप्स, डीजल पंप्स हैं। अब एक बात आपने गौर करी होगी, ज़्यादातर पेट्रोल पंप्स और डीजल पंप्स जो हैं वो सरकारी कंपनियों के हैं, government owned oil marketing companies के हैं। इंडियन ऑयल हो, बीपी हो, एचपी हो, गवर्नमेंट ओन्ड कंपनीज हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। EVs के केस में ये बदलेगा, क्योंकि यहाँ पे क्या होता था पेट्रोल डीजल के केस में कि पेट्रोल जो बाहर से हम मंगाते थे, इंपोर्ट करते थे, वो इंपोर्टर गवर्नमेंट होती थी या गवर्नमेंट ओन्ड एंटिटीज होती थी, और इसीलिए government was in a position कि वो प्राइस को सब्सिडाइज करके कंट्रोल कर सके। लेकिन जब हम EVs पे आएंगे तो जो पावर है, ये बेसिकली गाड़ियां इलेक्ट्रिसिटी पे चलती हैं, तो ये इलेक्ट्रिसिटी जनरेट भी सब्सटैंशियल अमाउंट में प्राइवेट प्लेयर्स करेंगे। अब अगर प्राइवेट प्लेयर्स पावर जनरेट कर रहे हैं तो गवर्नमेंट आसानी से उन्हें ये नहीं बोल सकती कि इसे सस्ता करो, इसे लॉस में बेचो, जिस कारण ये ज़्यादा ओपन मार्केट है। यहाँ प्राइवेट प्लेयर्स आ सकते हैं और अपना खुद का infrastructure सेटअप कर सकते हैं। Infrastructure में प्राइवेट प्लेयर्स में आज सबसे आगे टाटा पावर है। इनके 200 से ज़्यादा चार्जिंग स्टेशंस देश के अलग अलग, ज़्यादातर बड़े शहरों में, लेकिन देश के अलग अलग हिस्सों में हैं, और टाटा पावर इसको लेके काफ़ी सीरियस लगता है। टाटा पावर और इससे जुड़ी हुई और कंपनीज को इस वीडियो में हम थोड़े बाद में और डिस्कस करेंगे, लेकिन आज की स्थिति में infrastructure में टाटा पावर India में काफ़ी स्ट्रांग है, लिस्टेड प्लेयर्स में ऑफकोर्स। और हमको ये भी देखना है कि अल्टीमेटली ना infrastructure एक ऐसा प्ले है जिसमें एक या दो प्लेयर के लिए ही स्कोप है, जिसके पूरे देश में चार्जिंग स्टेशंस लग गए उसके बाद कोई तीसरा या चौथा प्लेयर आके उसको टक्कर दे सके बहुत मुश्किल है। तो इसमें फर्स्ट मूवर एडवांटेज बहुत ज़रूरी है। एक या दो कंपनी के पास ये स्कोप रहेगा, जोमैटो स्विगी की तरह, ओला उबर की तरह, कि वो पूरे देश में अपना नेटवर्क फैला लें और उसके बाद किसी को घुसना बहुत मुश्किल होने वाला है। तो टाटा पावर को इसमें क्लियर एडवांटेज है। जब मैं ये बोल रहा हूं तो ये सिर्फ एग्जाम्पल है, केस स्टडीज हैं, कोई भी स्टॉक जो मैं डिस्कस कर रहा हूं वो रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है। चौथा, ये जो EVs हैं इसके अराउंड टेक या software, कार्स ना ज्यादा से ज्यादा गैजेट्स बनती जा रही हैं। मैं एक पुरानी 14 साल पुरानी जेन एस्टिलो चलाता हूं और उसमें टेक्नोलॉजी के नाम पे पावर स्टीयरिंग है और कुछ भी नहीं है। आज जब मैं अपनी दोस्तों की गाड़ियां, मेरे घर में एक पापा के पास एक कार है, वो देखता हूं तो उसमें कितना कुछ डिजिटल है, चाहे वो ऑटोमेटिक गियर्स हों, चाहे वो रेन सेंसर्स हों, लाइट सेंसर्स हों, एक्सीडेंट के लिए एयरबैग्स खुलने की टेक्नोलॉजी हो, आईफोन और एंड्रॉयड से कनेक्टिविटी हो, जीपीएस हो, ना जाने क्या क्या।
आज की कार्स और ज़्यादा गैजेट्स बनती जा रही हैं और ये मूव हो रही हैं धीरे धीरे सेमी ऑटो ड्राइविंग और फिर कंप्लीटली ऑटोनॉमस ड्राइविंग कार्स की ओर। मुड़ेंगी भी अपने आप, ब्रेक भी अपने आप, एक्सेलरेशन भी, सब कुछ अपने आप। तो हम पूरी तरीके से ऑटोमेटेड कार्स की ओर बढ़ रहे हैं। जैसा जैसा ऐसे होगा ना, ऑटोमेशन और टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट बढ़ेगी, कार्स बेसिकली गैजेट्स होती जा रही हैं और हो जाएंगी, पूरी तरीके से गैजेट्स हो जाएंगी। तो ऑफकोर्स इंटरनेशनली एप्पल और गूगल जो प्राइमरीली टेक्नोलॉजी कंपनीज हैं, no wonder they are interested in this, और ये सब वो टेस्ट कर रही हैं और वो डेफिनेटली कार्स में उनका इन्वॉल्वमेंट बढ़ता जाने वाला है। India में टाटा एलेक्सी एक ऐसी कंपनी है जो इसके अराउंड टेक्नोलॉजी डेवलप करने में मुझे सबसे आगे लगती है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स के थ्रू, चाहे वो आईओटी हो, पूरा टेक स्टैक हो, कि कोई भी कंपनी इनसे टेक्नोलॉजी खरीदे और अपनी EV में डिप्लॉय कर दे, तो ऐसे रेडीमेड टेक स्टैक बनाना हो, उसमें टाटा एलेक्सी मुझे सबसे आगे लगती है। और ख़ास करके अगर मैं इसको ना पूरे टाटा ग्रुप के infrastructure के अराउंड देखूं, जो सिनर्जी डेवलप हो रही है, जैसे टाटा एलेक्सी हो, ये software साइड में India में लिस्टेड प्लेयर्स में सबसे स्ट्रांग लगती है। सेकंड, इंफ्रा में टाटा पावर बहुत स्ट्रांग लगती है, manufacturing में टाटा मोटर्स बहुत स्ट्रांग लगती है, और batteries की बात करूं तो टाटा ग्रीन batteries में जो जापानीज कंपनी के साथ उनका टाई अप है, उसमें EVs पे काम चल रहा है। टाटा केमिकल्स का भी बैटरी और उसकी स्टोरेज टेक्नोलॉजी के अराउंड काम चल रहा है। तो पूरा जो इकोसिस्टम है टाटा का वो मुझे काफ़ी स्ट्रांग लग रहा है। और ओवरऑल ये एक कंपनी दो कंपनी नहीं, लेकिन ये चार पांच टाटा की कंपनीज एक साथ मिलके मुझे ऐसा लगता है कि टाटा ग्रुप को एक सब्सटैंशियल EV प्लेयर बना सकती है। अगेन, ये सिर्फ एनालिसिस सिखाने के लिए है, मैंने इनमें से किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट अभी नहीं किया है, मैं और रिसर्च करूंगा, लेकिन आज मेरे में इतना कॉन्फिडेंस नहीं है कि इनमें से किसी भी कंपनी में मैं इन्वेस्ट करूं, तो मैं इन्वेस्टेड नहीं हूं और इसलिए ये किसी भी तरह का रिकमेंडेशन नहीं है। लेकिन ओवरऑल क्योंकि टाटा ने हर एस्पेक्ट को, चाहे manufacturing हो, बैटरी हो, इंफ्रा हो, software हो, हर एस्पेक्ट को ध्यान में रखा है। वहीं बाकी जो कॉम्पिटिटर्स हैं उन्होंने ये चारों पांचों एस्पेक्ट्स को कवर नहीं किया है, इसलिए टाटा ग्रुप कंपनीज मुझे काफ़ी स्ट्रांग लगती है। मेरे हिसाब से manufacturing या बैटरी उतना स्ट्रांग पॉइंट नहीं है, तो मैं उन कंपनीज पे फोकस नहीं करूंगा। EV के अराउंड जो इंफ्रा कंपनीज हैं मैं उन पे ज़्यादा फोकस करूंगा, या जो टेक्नोलॉजी कंपनीज हैं मैं उनमें ज़्यादा फोकस करूंगा। तो ये मेरे इंटरेस्ट एरियाज हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस तरह अगर आप और इंडस्ट्रीज का इन डेप्थ एनालिसिस सीखना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं Academy of Value Investing को, जो एक साल का डिटेल्ड कोर्स है हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में। इस कोर्स का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं लाता रहूंगा ऐसे और बहुत सारे videos. This is Pranjal Kamra signing off. Bye bye.